नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका आयुर्वेद पर आधारित हमारे इस बेहद खास कार्यक्रम स्वस्थ विचार में। मैं हूं आपके साथ आपका साथी विकास। दर्शकों, स्वस्थ विचार कार्यक्रम आपके लिए हम लेकर आते हैं ताकि आप के अंदर हम एक जागरूकता उत्पन्न कर सकें आपके स्वास्थ्य, आपकी सेहत के प्रति, क्योंकि अक्सर हम सभी अपने आप को बहुत अच्छा दिखाना चाहते हैं, यानी हम चाहते हैं कि हमारा शरीर सुडौल रहे, हमारा शरीर बलिष्ठ रहे, हमारा शरीर दमकता हुआ रहे, चेहरा चमकता हुआ रहे। लेकिन ये सब केवल मनोकामना ही होती हैं, लेकिन इसके पीछे जो मेहनत करनी होती है, जो सावधानी और ध्यान रखना होता है, उसमें कहीं ना कहीं हम चूक जाते हैं। आयुर्वेद के माध्यम से यदि हम अपनी दिनचर्या को व्यवस्थित करते हैं तो आयुर्वेद के तमाम वो नुस्खे, वो उपचार छोटे से छोटे से लेकर बड़े से बड़े रोग तक सभी प्रकार के रोगों को जड़ से दूर कर पाता है। और आयुर्वेद के बारे में आप भली भांति से परिचित हैं कि आयुर्वेद वैज्ञानिकता पर आधारित है और पूर्णतः यह प्राचीन ग्रंथ है और जिसमें से उपचार निकाल कर, जिसकी जानकारी, जिसके रहस्य निकाल कर हम आपको इस कार्यक्रम के माध्यम से पहुंचाते हैं और इन सभी विषयों में हमारा मार्गदर्शन करते हैं जाने माने आयुर्वेद के ज्ञाता गायत्री सिद्ध पंडित श्री लक्ष्मण दास रतन भारद्वाज जी। चलिए सबसे पहले गुरुजी का स्वागत करते हैं, कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे। गुरुजी नमस्कार।
नमस्कार।
दर्शकों, ये कार्यक्रम आपके लिए है और हम चाहते हैं कि आप इस कार्यक्रम का हिस्सा बनें। यदि आपके साथ किसी भी प्रकार का रोग है, कोई भी शारीरिक कष्ट है, सीधे तौर पर आप इस कार्यक्रम से अभी जुड़ सकते हैं, बिल्कुल भी देर ना करें। फ़ोन उठाएं, हमें कॉल मिलाएं या आप हमें व्हाट्सएप के ज़रिए संदेश भी भेज सकते हैं। और साथ ही साथ आप सभी से गुजारिश करते हैं कि जब भी आप इस कार्यक्रम को देखने बैठते हैं तो कॉपी और पेन लेकर ज़रूर बैठा करें। जो भी नुस्खे आपको बताए जाएं उनको आप लिख ज़रूर लें, ताकि आपके साथ जीवन भर आपके ये नुस्खे घरेलू उपचारों के तौर पर काम करते रहें। चलिए आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं अपने नए विषय पर चर्चा। गुरु जी, आज के इस अंक में हम एक ऐसे विषय पर बात करने जा रहे हैं जो है तो बहुत छोटा विषय, लेकिन दर्द बेइंतहा देता है, यानी दांतों का दर्द। दांतों में जब दर्द उत्पन्न होता है, दांतों में कीड़ा लग जाता है, कुरूप तो हो ही जाते हैं दांत, खोखले हो जाते हैं, और साथ ही साथ जो दर्द उत्पन्न होता है वो बेइंतहा होता है, वो बर्दाश्त करने लायक नहीं होता, व्यक्ति खा भी नहीं पाता, पी भी नहीं पाता। तो सबसे पहले मैं यही जानना चाहूँगा कि आखिर दांत जो कि हमारे भोजन को सुपाच्य बनाने में अग्रिम भूमिका निभाते हैं, ऐसे में उन्हीं दांतों में यदि कीड़ा लग जाए तो दिक्कत होती है। आखिर कीड़ा लगता क्यों है, इसकी वजह क्या है?
देखो, दांतों में कीड़ा लगने का एक कारण नहीं, इसके चार पांच कारण हैं।
जी।
अधिक चीनी खाने वाले के दांतों में तो कीड़ा लगता ही लगता है, उसको कोई नहीं रोक सकता।
जी।
और आप जो कुछ भी दिखाई पड़े उसको मुंह में डालने की करते हैं, इससे भी दांतों में कीड़ा लगता है।
जी।
हमें समय से पहले कोई भी चीज़ नहीं खानी चाहिए, हर एक चीज़ का टाइम होता है खाने का। और तीसरा मेन कारण है कि खाना खाने के बाद आप दातन कूड़ा अच्छी तरह से नहीं करते। दातन तो आपको एक बार सुबह ही करनी चाहिए और रात को गर्म पानी में मीठा सोडा डाल के उसके गरारे करने चाहिए।
जी।
अब जो आपके दांतों में किसी किस्म का पॉइजन बचा जिससे कीड़ा पैदा होगा, उस सोडे का जब गरारा आप पानी में डाल के करेंगे तो समाप्त हो जाता है, दांतों में कीड़ा नहीं लगेगा, आखिरी सांस तक नहीं लगेगा।
जी।
और यदि आप दांतों में पीपल की, बड़ की या गुल्लर की दातन करते हैं तो आखिरी सांस तक आपका दांत साथ नहीं छोड़ेगा, आखिरी टाइम पे साथ ही जाएंगे।
जी।
ये मेन चीज़ है। परंतु अब आपके दांत में कीड़ा लगा है, डॉक्टर कहता है इसके जड़ों में पहले पस और पस निकालो, उसके बाद दांत निकाला जाएगा।
जी।
तो आपको अब डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, दांत निकालने की ज़रूरत नहीं है। मंगल शनिवार छोड़ करके आप किसी भी दिन पीपल के पेड़ के पास जाएं सुबह 10 से 12 के अंदर अंदर, थोड़ी रुई ले जाएं, एक चाकू ले जाएं और पीपल के पेड़ के पास जाके उससे पहले प्रार्थना करें कि भगवान ब्रह्म देवता, मुझे दांत की परेशानी है, मेरे से दर्द सहन नहीं होता, मुझे माफ़ करना, मैं आपकी छाल में चीरा लगा रहा हूँ, इससे दूध निकलेगा, दूध मैं दांत पे लगाऊंगा तो मुझे शांति मिलेगी। ये प्रार्थना करके आप गहरा चीरा लगा करके उस रुई को, फोए को भिगो के उस दांत पे रख दे जहाँ सुराख है, दांत में कीड़ा लगा है। तो जैसे ही आप उस रुई को दांत पे रखेंगे, मुंह बंद करेंगे, तो एक सेकंड के अंदर वो आपका दर्द खत्म हो जाएगा, दर्द नहीं रहेगा। और पाँच मिनट तक यदि आप मुंह बंद रखते हैं, पाँच मिनट के बाद उस रुई को निकालते हैं तो जो दांत के अंदर कीड़ा लगा था वो मर करके रुई के साथ ही आ जाएगा। दांत के कीड़े की लंबाई तीन सेंटीमीटर से लेके छः सेंटीमीटर तक।
यानी हम उसे देख भी सकते हैं।
मोटा कीड़ा होता है, अच्छा, जैसे गोबर के कीड़े होते हैं ऐसा होता है।
जी जी। जी बिल्कुल।
और मुंह इसका काला है, बाकी सारा हिस्सा जो है सफ़ेद है।
हम्म, जी।
मैंने एक रोगियों को नहीं, पता नहीं कितने लाखों रोगियों के निकलवाए, और जिसको भयंकर दर्द होता है और बताते हैं, एक ने तो इतनी गलती की कि रात को चला गया
जी।
और वहाँ पे दीवा जलाया, अगरबत्ती जलाई, माफ़ी मांगी, चीरा लगाया, दूध निकल गया। वैसे रात को दूध दूध वाले पेट से कम निकलता है, दिन में ज़्यादा निकलता है। और उसने रुई का फोहा दांत पे रख के, और रखने के बाद एकदम उसको जैसे बिजली का करंट लगता है ऐसे लग के दर्द खत्म, आके आराम से सोया। दूसरे दिन मेरे को फ़ोन किया कि स्वामी जी माफ़ करना, मैं दिन को नहीं लगा सका, क्योंकि जहाँ पीपल का पेड़ है वहाँ पे कोई भी उस पीपल से पत्ता भी तोड़ने नहीं देते। तो मैंने रात को जाके प्रार्थना की, जोत लगाई और उसकी नरम छाल में चीरा लगाया और उससे दूध बहुत तेज़ी से निकला। रुई का फोहा भगो के और मैंने वो दांत पे रखा। दांत पे रखते ही एकदम जैसे बिजली का करंट लगता है ऐसे लग के दर्द खत्म हो गया।
जी।
मैंने पाँच मिनट तक मुंह बंद रखा। पाँच मिनट के बाद जब मुंह खोला तो दो कीड़े निकले और दोनों अच्छे मोटे।
जी।
उसके बाद सुबह दातन कूड़ा करके जहाँ पे मैंने चीरा लगाया था वहाँ पे जाके मोम लगा दिया
हम्म।
ताकि छाल भी जल्दी भर जाए
जी।
और पेड़ का नुकसान भी ना हो। मैंने कहा है तो आपने बहुत अच्छा किया। जब भी कोई बाहर से फ़ोन करता है कि मेरे दांत में दर्द है, डॉक्टर ने दांत निकलाने की सलाह दी है, क्या मैं दांत निकला लूँ, तो मैं उनको एक सलाह देता हूँ कि देखो यदि दांत में अभी जान है, थोड़े से हिस्से में उसमें कालख है, तो आप उसमें पीपल का दूध लगाइए, आपका दर्द बंद हो जाएगा। दर्द बंद होने के बाद उस दांत को अच्छी तरह सफाई करके खाने वाला चूना और हल्दी दोनों बराबर मात्रा में लेके उसकी लेई बनाएं और लेई बना के दांत के खोल में भर दें। ऊपर रुई रख के पाँच मिनट के लिए मुंह बंद रखें। पाँच मिनट के बाद रुई हटा दें। अब उसको आप चाहे डॉक्टर से ठीक करवा लें, जो थोड़ा रह गया ऊपर, चाहे आप अपने हाथ से भी कर सकते हैं।
अब ये दांत आपका, आपको किसी किस्म की तकलीफ नहीं देगा। तो उसके पंद्रह दिन बाद फ़ोन आता है कि स्वामी जी, डॉक्टर ने तो चूना भरने से इनकार कर दिया था, मैंने घर आके खुद ही भर लिया।
जी।
अब यह खुद भरने के बाद दांत में दर्द तो मुझे कोई नहीं है, कोई तकलीफ़ नहीं है, थोड़ी सी वहाँ से ऊंची जगह है
हम्म।
जो कि रुई लगाई थी मैंने, वो नीचे तक बैठा नहीं, ऊंचा रह गया।
हम्म।
मैंने कहा कोई बात नहीं है, इसके दो तरीके हैं कि एक छोटी रेती होती है, पतली रेती,
जी।
जो तेरे घर में अच्छा समझदार है उसको कहें कि इस जहाँ पे दांत के ऊपर ऊंचा है इसको ऐसे रगड़ो और प्लेन हो जाएगा।
हम्म। जी।
तो रेती से रगड़ने नहीं आया, परंतु जो चाकू होता है, चाकू से उसने आस्ता आस्ता उसको शीशे में देख के अपने आप ही काट लिया।
जी।
परंतु जो उपचार मैं बता रहा हूँ, यदि आप इसको करते हैं तो ज़िंदगी में कभी भी आपको किसी भी रोग के लिए डॉक्टर हकीम के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। पहला उपचार है आपका कि गाय का दूध या बकरी का, सोयाबीन का दूध, उसके बीच में चार मुनक्के दो छुआरे उबाल करके, और जब ये अच्छी तरह उबालने का भी तरीका है कि यदि आपके पास एक गिलास दूध है तो एक गिलास उसमें पानी मिलाना, तब इसको उबालना है। उबालती दफ़ा पानी सूख करके दूध का भी एक हिस्सा सूख जाए, यानी एक गिलास या पौना गिलास रहे, नीचे उतार लें। मुनक्के के बीज निकाल के मुनक्के खाएं, छुआरे को खाएं, ऊपर से दूध पिएं, तो आपका ज़िंदगी में कभी लीवर ख़राब नहीं होगा, कभी आपको हार्ट अटैक नहीं होगा, कभी बीपी नहीं होगा, कभी शुगर नहीं होगी। और जब आपका पेट, लीवर, गुर्दे, फेफड़े, दिल ही ठीक है तो दिल को तो कोई नुकसान होगा नहीं।
जी।
जो दिल को खून दिया जाएगा वो दिल स्वीकार करके शरीर में भ्रमण कराएगा तो शरीर में दिन दुगने रातें चौगुनी चमकाती है। और जो कुदरत के नियमों को अपनाता है, दिखावा नहीं करता, उसको आखिरी सांस तक कोई रोग नहीं होता। चलते समय उसको पता लग जाए कि मेरा टाइम आ गया, दस आदमी बैठ के कहता है भैया राम राम मैं जा रहा हूँ, और बैठे बैठे सांस निकल जाता है, उसको कोई तकलीफ नहीं होती।
जी।
परंतु आज सबसे बड़ी अडंबना है कि बच्चा बूढ़ा जवान सब डॉक्टरों की तरफ भागता है, जबकि डॉक्टरों के पास किसी भी रोग की दवाई नहीं है, सिर्फ जिस अंग पे तकलीफ है उसको सुन कर सकते हैं। उसका भी टाइम है, किसी को दो घंटे, किसी को चार, किसी को छः, किसी को आठ। आठ घंटे से ज़्यादा सुन नहीं कर सकते, फिर खुराक लेनी पड़ती है। और यही खुराक जाके, यह है कोबरे सांप का जहर, मरे हुए जानवरों की हड्डियों का चूरा और केमिकल, ये लीवर को और पैंक्रियास को दोनों को अपंग कर देता है, काम करने में असमर्थ कर देता है, और यहीं से फिर रोगों की बढ़ोतरी होती है।
मेरा नाम हरीश लालवानी है, गुजरात से आ रहा हूँ। तो भगवान ने मुझे सही सही जगह पे पहुँचाया।
ये गुरुजी भगवान है।
भगवान के रूप में मुझे मिले, मुझे ठीक कर दिया। मुझे एक्चुअल में डेढ़ साल पहले हार्ट अटैक हुआ था और एक डेढ़ साल तक मैंने दवाइयाँ खाई। बीपी कंट्रोल में नहीं आ रहा था, उसकी वजह से किडनी की वजह से बीपी कंट्रोल में नहीं आ रहा था।
Kidney fail, liver fail, BP high,
दो तीन महीने अगर मैं एलोपैथिक दवाई खाता तो मेरा किडनी फेल हो जाता।
तो मर जाता।
टीवी पे अचानक एक दिन प्रोग्राम देखा गुरुजी का, फिर यहाँ दिल्ली आया गुरुजी के पास, नब्ज़ दिखाई। गुरुजी की पंद्रह दिन दवाई खाई मैंने, उसके बाद मैं चलने जैसा हुआ और थोड़ा एनर्जी मेरे में क्रिएट हुआ। अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ।
मैं नरेले से आया हूँ, जितेंद्र कुमार भारद्वाज मेरा नाम है। और तीन साल पहले मैं बीमार हुआ था, जिससे मैं पंथ में गया। पंथ वालों ने मेरे को इलाज चालू किया। इलाज के दौरान जो पानी मेरा बिल्कुल बंद नहीं हुआ बनने से, पानी कंटिन्यू बनता रहा मेरे। उसके बाद फिर मैं फोर्टिस में गया। फोर्टिस में भी यही बात चलती रही, भाई पानी नहीं रुका नहीं मेरे। उसके बाद बालाजी में गया। बालाजी में जाने से कुछ दिनों के लिए मेरा राहत मिली। राहत मिलने के बाद एकदम दवाई जो है बैक मार गई, उन्होंने बिल्कुल काम करना बंद कर दिया। मेरी स्टेज बिल्कुल ख़राब हो चुकी थी। तो मेरे चाचा ने रोहतक से टेलीफोन किया कि भाई आप वहाँ वैद्य के पास चले जाओ। इनका एड्रेस दिया। एड्रेस देने के बाद हम यहाँ आए। करीब सवा दो महीने हुए हैं, मेरे को काफ़ी राहत है।
तो आपको क्या पेट में पानी बनता था क्या?
हाँ, लीवर की वजह से पानी बना था, पानी निकलवाना पड़ता था।
पानी क्या निकलवाना पड़ता था? हफ्ते में या महीने में या पंद्रह दिन पे कितनी बार निकलवाते थे?
मैंने एक बार तो छः महीने में निकलवाया था, फिर करीब डेढ़ साल पानी नहीं बना, फिर उसके बाद चौदह लीटर पानी बना, फिर चौदह लीटर पानी निकलवाया, उसके बाद फिर पौने दो लीटर एक बार निकलवाया हफ्ते के बाद।
तो पहले जो पानी बनता था उस टाइम आप जो थोड़ा बहुत चल फिर करते थे ऐसे कुछ?
बस दो चार दिन चलता है, फिरता था पानी, फिर उसके बाद उठने नहीं देता था। जो हम वहाँ से आए थे, जब यहाँ का पता लग गया, जब पानी था
तभी पानी था। तो यहाँ से दवाई ले गए
तो पानी भी नहीं, इन्हीं ने बताया था भाई पेट में पानी है, ये निकलवाओ आप।
तो वो पानी आपने निकलवाए थे, उसके बाद से नहीं बना।
हाँ नहीं बना।
उसके बाद से आप पंद्रह दिन दवाई खाने के बाद आपको धीरे धीरे आराम आना शुरू हो गया।
हाँ धीरे धीरे आ रहा हूँ।
आज दो सवा दो महीना खाए हैं दवाई, आप बिल्कुल स्वस्थ हैं।
हाँ जी हाँ जी।
आगे बढ़ते हैं कार्यक्रम में, एक सवाल हम ले लेते हैं जो दर्शकों ने हमें भेजे हुए हैं व्हाट्सएप मैसेजेस। पहला व्हाट्सएप मैसेज हम ले रहे हैं, अ, इनका नाम है किशोरी लाल जी और ये जानना चाहते हैं कि न्यूरो रिलेटेड इनको प्रॉब्लम है, नसों में बहुत ज़्यादा कमज़ोरी है और किसी भी चीज़ को ये पकड़ते हैं तो उस मजबूती के साथ नहीं पकड़ पाते हैं, नसों में ऐसा लगता है कि जान ही नहीं है।
देखिए, ये सारी कमजोरी आपकी एलोपैथिक दवाइयों की है। जब दवाई ओवरडोज खाई जाती है, नसें सिकुड़ जाती है तो बीमारी पैदा होती है। इसका इलाज आज पूरे संसार में, मेडिकल साइंस में, आयुर्वेद में, यूनानी, होम्योपैथी, नशा में नहीं है। परंतु मेरे पास इसका उपचार ऐसा है जैसे खेत में से गाजर मूली निकालना। और बुधवार छोड़ के आप कभी भी आ सकते हैं। जिस दिन आना एक आदमी अपने साथ लाना है और जिस दिन आना उस दिन रात्रि दस बजे तक खा पी के दातन कूड़ा करके बड़ी इलायची मुंह में रख के चूसते रहना। सुबह नौ से दस के अंदर अपना नामकरण करवाना। दस से बारह में नाड़ी परीक्षण करूँगा। नाड़ी परीक्षण में पैर के तलुए से सिर के बाल तक की M R I, C T scan, x-ray, ultrasound, E C G, sonography सब कुछ पाँच सेकंड में हो जाएगी। फिर उसके बाद दवाइयाँ खाने की हैं, दवाइयाँ पीने की हैं, मालिश करने के तेल हैं, आँख में, नाक में, कान में डालने की दवाइयाँ हैं। जब ये दवाई खाएंगे और ये मालिश करेंगे तो उसी दिन आपकी नसों में कम से कम बीस परसेंट का परिवर्तन तो लाजमी आएगा और यदि आपका भाग अच्छा होगा तो पैंतीस से चालीस परसेंट भी आराम आ जाएगा। महीने डेढ़ महीने में आपके शरीर में पूरी ताकत आ जाएगी। जितनी मर्जी चीज़ को पकड़ना, जितना मर्जी दौड़ना, आपको कोई तकलीफ महसूस नहीं होगी। आपका रोग एक महीने में समाप्त हो सकता है।
तो बिल्कुल रोग भी समाप्त होगा और जो तकलीफ़ें हैं वो भी दूर होंगी, लेकिन आपको स्वस्थ विचार आश्रम आने की सलाह दी गई है क्योंकि नसों से संबंधित समस्या, क्योंकि आप अच्छे से जानते हैं, आप अच्छे से समझ भी रहे हैं, महसूस भी कर रहे हैं किस प्रकार की तकलीफ़ है, आपने बयां भी किया है अपने मैसेज में और यह ये भी लिखा है कि कई टेस्ट आपने करा लिए हैं और यकीनन टेस्ट जो भी कराए जाते हैं उसमें बेइंतहा पैसों का खर्चा होता है। तो इन सब चीज़ों से आप बच सकते हैं और बिना किसी अतिरिक्त उपचार के आप केवल आयुर्वेद के तमाम वो औषधियाँ जो आपको दी जाएंगी उनका सेवन करेंगे मात्र और नियम परहेज करेंगे तो अपने रोग को जड़ से दूर कर पाएंगे और नसों को बिल्कुल मजबूत कर पाएंगे। और चाहे शरीर आपका पतला है, मोटा है, जैसा भी आपका शरीर है, बिल्कुल नसें आपकी ऐसी कसाव आ जाता है नसों में और इतना अच्छा ताकत आ जाती है नसों में, उसके बाद आप स्वयं से महसूस करेंगे कि आपके साथ इस तरीके का जो चमत्कारिक बदलाव हुआ है वो किस तरीके से। तो ये सब चीज़ें तभी होंगी जब स्वस्थ विचार आश्रम आएंगे। अधिक जानकारी के लिए आप हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कर सकते हैं। तो दर्शकों, अब कार्यक्रम में वक्त इशारा कर रहा है विराम देने का, लेकिन इससे पहले कि हम कार्यक्रम में विराम दें, आप सभी को ध्यान दिलाना चाहूँगा, यदि हमारे इन कार्यक्रमों को अपने सरल सुविधाजनक समय पर देखना चाहते हैं तो यूट्यूब के ज़रिए देख सकते हैं। यूट्यूब चैनल है हमारा स्वस्थ विचार सेहत की बात। इस यूट्यूब चैनल को आप सर्च करें, सब्सक्राइब करें और इन कार्यक्रमों को ज़रूरतमंदों तक शेयर भी ज़रूर करें। फेसबुक के ज़रिए भी आप ऐसे ही हमसे जुड़ सकते हैं। फेसबुक पेज संस्कृति टीवी, इस फेसबुक पेज को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। गुरु जी ने अपना कीमती मार्गदर्शन दिया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। दर्शकों, आज के इस विशेष कार्यक्रम में बस इतना ही। आप सभी लोग स्वस्थ रहें, निरोगी रहें, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम आपसे लेंगे इजाज़त। अगले अंक में आपसे फिर होगी मुलाकात एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए आज्ञा। नमस्कार।